वो शुभ घड़ी पास आ गई है जिसकी असंख्य जनमानस को सदियों से प्रतीक्षा है, यानी रामलला अपने भव्य और दिव्य मंदिर में विराजमान होंगे। मंदिर निर्माण कार्य तेजी से चल रहा है और इस बीच जो भी शुभ सूचना मिलती है उस पर राम भक्तों का उत्साह मानो दुगना हो जाता है। इस समय हम राम जन्मभूमि निर्माण कार्यशाला में हैं, यानी जब ये मुकदमा चल रहा था उस वक्त भी यहाँ पर वो पत्थर तराशे जा रहे थे जो राम मंदिर में लगने थे, यानी इस बात की उम्मीद को लेकर के दूर दूर से लोग यहाँ दर्शन करने के लिए आते थे और आज भी आते हैं। लेकिन इस बीच एक शख्स ऐसे हैं जो 1990 से आज तक लगातार यहाँ पर इस काम को देख रहे हैं, इसका निरीक्षण कर रहे हैं। उन्हीं की देखरेख में राम जन्मभूमि निर्माण कार्यशाला में सारा काम हुआ है। यानी अन्नू भाई सोमपुरा जी, सोमपुरा आर्किटेक्ट की तरफ से गुजरात से यहाँ आ करके लगातार यहाँ तब से आज तक हैं। अन्नू भाई, आज कैसा महसूस कर रहे हैं? अब इतनी तेज़ी से निर्माण हो रहा है, लेकिन आपने सब कुछ अपनी आंखों से देखा है, बल्कि इसके साक्षी रहे, भागीदार रहे।
ऐसा है कि हमने तो हमको तो नहीं लगता था कि हम देख पाएंगे, लेकिन राम जी की इच्छा थी तो अभी काम चल ही रहा है और मंदिर पूरा बन जाए, पूरा पूरा बन जाएगा, उसके बाद ही यहाँ से जाऊँगा। लेकिन राम जी बीमार भी हो गया, मैं कितनी बार मरने जैसा भी हो गया था, फिर भी राम जी ने खड़ा कर दिया मेरे को।
बिल्कुल, राम जी ने खड़ा कर दिया। ये बताइए, 1990 में आप यहाँ आए थे, यानी उस वक्त तो शायद ये उम्मीद करना भी मुश्किल था कि राम मंदिर बने,
यहाँ कोई आ ही नहीं रहा था, यहाँ सब जंगल जैसा था, यहाँ बबूल के पेड़ था, पेड़ लगा हुआ था सब बबूल के, तो कोई आ ही नहीं रहा था, यहाँ कोई देखने भी नहीं आता, दे, सब डर रहे थे यहाँ आने में। ऐसा है,
लेकिन आप, आप सोमपुरा आर्किटेक्ट की तरफ से तब यहाँ पर आए।
हम तो कफन लेकर ही आए थे, मर, मरना ही है, राम जी के काम में ही मरना है।
अच्छा, ये बताइए, ये बताइए, यहाँ पर जो पत्थर आए, यहाँ पर जो तराशे गए पत्थर, हम देखते हैं कि लोग आते रहे यहाँ पर, दर्शन करते हैं, उनको भी लोग एक तरह से आ, पूछते हैं, तो कितना भाव लोगों के मन में आपने देखा है यहाँ उन पत्थरों को लेकर के, रामलला को लेकर तो है।
ये हाँ, यहाँ सब सबके जो जो भी आता है वो पत्थर को देख के नमते हैं, पूजा करते हैं, माथा नमाते हैं, फिर जाते हैं यहाँ से।
अच्छा, आप मंदिर के निर्माण से सीधे तौर पर जुड़े रहे हैं, तो अभी तो ग्राउंड फ्लोर का निर्माण तेजी से चल रहा है, लेकिन जिस तरह से तारीख दी गई है दिसंबर तक निर्माण ग्राउंड फ्लोर का पूरा हो जाएगा।
हाँ, वो तो हो जाएगा, अभी तो छत का काम चल रहा है, छत हाँ चल रहा है, तो इसके बाद एक मंजिल का काम पूरा हो जाएगा, बाकी बाकी तो काम चलता रहेगा।
छत की ढलाई का काम चल रहा है। अच्छा, एक ग्राउंड फ्लोर का काम पूरा हो जाएगा, उसमें रामलला विराजमान होंगे जनवरी 2024 में और बाकी का काम चलता रहेगा।
राम राम चलता रहेगा।
अच्छा, ये बताइए, लोगों के मन में हालांकि समय समय पर वीडियो राम मंदिर ट्रस्ट जारी करता रहा है, लेकिन उसके बावजूद ये जानने की इच्छा है, आप इसके भागीदार हैं, कि जो स्तंभ यहाँ पर थे उनको ले जा करके लगाया गया है।
हाँ, यहाँ से ले जाए के लगाया है, बाकी का सब पत्थर जा रहा है, सब सफाई हो के जा रहा है। कल काला जो हो गया था इसकी सफाई हो रही है, सब वही जा रहा है, सब पत्थर यहाँ से बहुत सब पत्थर चले गए, तो वही पत्थर जा रहे हैं, वही लग रहे हैं।
अच्छा, बहुत विशेष होगा ये मंदिर आपकी नज़र में, क्योंकि लगातार आप इसमें शामिल रहे।
हाँ, बहुत भव्य, बहुत भव्य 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 उनमें बनेगा, जैसे सोमनाथ का मंदिर बना ऐसा ही बनेगा।
सबसे खास बात क्या है? जैसे सोमनाथ का मंदिर बना है, आर्किटेक्ट वही
वही है, वही आर्किटेक्ट है और वो उन्हीं उन्हीं की देख रेख में सब हो रहा है। अभी तो उनके लड़के आ रहे हैं, अभी तो वो तो नहीं आ रहे हैं, उनकी तबीयत खराब होने के बाद इसके लड़के लड़के देख रहे हैं, लड़के आ रहे हैं।
लग रहा है एक ऐतिहासिक एक क्षण के भागीदार हम सब हैं, तो आप तो उसमें शामिल रहे, आपको ये लग रहा है।
हमको तो शामिल है, होना ही पड़ेगा, क्यों क्योंकि हम तो नब्बे से यहाँ डटे हुए हैं <laughs> और हम हम लोग देखा है सबको। हमारे अशोक सिंघल चले गए, बड़े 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 परमहंस जी चले गए, सब मंदिर की लड़ाई लड़ने में सब योगदान दे दिया उन्होंने। मंदिर नहीं देख पाए लेकिन हम देखेंगे।
आपकी उम्र क्या है अन्नू भाई?
अभी नाइनटी एटी थ्री है।
83 यानी तिरासी साल के हैं अन्नू भाई सोमपुरा जी। और आ, ये आए थे 1990 में यहाँ, तब से लेकर आज तक गुजरात छोड़ करके यहाँ अयोध्या में आ, यहाँ पर देख रेख कर रहे हैं राम मंदिर निर्माण की। ये जो कार्यशाला है, राम मंदिर निर्माण कार्यशाला, यहाँ पर लगातार उनको हम लोग भी देखते रहे हैं जब आते रहे हैं, तो अपने आप में एक भव्य और ऐतिहासिक मौका है जब रामलला विराजमान होंगे। वो तारीख अभी बताई जा रही है 22 जनवरी 2024, लेकिन उससे पहले दिसंबर में मंदिर का काम पूरा हो जाएगा और वो लोग जो इसमें शामिल रहे हैं उनके लिए एक बेहद यादगार और भावुक कर देने वाला क्षण है, और जो लोग यहाँ आ रहे हैं उनके लिए भी ये बहुत यादगार एक अवसर है। वीडियो जर्नलिस्ट संजय सिंह के साथ शिल्पी सेन, अयोध्या।